नमस्कार दोस्तों, kadians kitchen में आपका स्वागत है। आज हम कुछ अमेजिंग cooking tips और ट्रिक्स आप लोगों के साथ में शेयर कर रहे हैं, जो आपके किचन के काम को बहुत ही आसान और सुपर बना देगा। तो सबसे पहले वाला जो मेरा टिप है, नींबू को लंबे टाइम तक कैसे स्टोर करें। तो इसके लिए आपको क्लिंग रैप ले लेना है और नींबू को अच्छे से रैप कर दें और फिर आप इसे फ्रिज में स्टोर करके रखेंगे तो आप देखेंगे महीने भर तक ये आराम से फ्रेश रहता है और ये ख़राब नहीं होता है। या फिर आप फॉइल से भी लपेट सकते हैं और ये एक महीने तक फ्रेश रहेगा। तो एक दूसरा तरीका ये है कि आप नींबू के जूस को निकाल लें और आइस ट्रे में जमा लें और उसके बाद में जिपलॉक बैग में रख के फ्रीज़र में ही रख लें। अब टिप नंबर टू, दाल और अनाज को हम किस तरीके से लंबे टाइम के लिए स्टोर करके रखें ताकि इनमें कीड़े वगैरह ना लगें। तो उसके लिए आपको दो सूखी लाल मिर्च ले लेनी है या फिर दो तेज़ पत्ता आप ले लें और इन्हें आप दाल में, चावल में या फिर गेहूँ में डाल करके रख सकते हैं। या एक और ज़बरदस्त ट्रिक है, मैंने एक कॉटन का कपड़ा ले लिया है और इसमें मैंने झंडू पारद की जो गोलियाँ आती है मेडिकल स्टोर पे, वो चार मैंने इसमें डाल दी हैं और अच्छे से इसकी पोटली बना करके हम दाल में रख लेंगे तो आपके अनाज में कभी भी कीड़े नहीं लगेंगे। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त हैक है, इस तरीके से आप ट्राई कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से जब हम कपड़े में इन गोलियों को लपेट देते हैं तो ये डायरेक्ट दाल को टच भी नहीं होती है, तो हमारी दाल भी सेफ रह जाती है और ये कीड़ों से भी बच जाती है। तो हम इसे बस धो करके यूज़ कर सकते हैं। और जब भी आप मार्केट से दाल लाएँ, आप इसे धूप ज़रूर लगाएँ। टिप नंबर थ्री, तो ये एक ज़बरदस्त ट्रिक है फ्रेंड्स, आपको घर पे अगर पनीर बनाना है तो आप दो लीटर फुल क्रीम दूध ले लें और इससे जब उबाल आ जाएगा तब हम इसमें तीन बड़े चम्मच डाल देंगे विनेगर या फिर नींबू का रस डाल देंगे या फिर हम दही भी डाल करके फाड़ सकते हैं। तो इस तरीके से हम लगातार चलाते हुए इसे मीडियम हीट पे बॉईल कर लेंगे और ये आराम से सेपरेट हो जाता है। तो ये आप देख सकते हैं, इस पानी को हम निकाल देंगे। तो छन्नी पे मैंने एक मलमल का कपड़ा रख दिया है या फिर एक सूती कपड़ा लगा करके हम इसे सेपरेट कर लेंगे। और ये जो पानी होता है इसमें बहुत सारा न्यूट्रिशन होता है, इससे आप आटा भी गूँथ सकते हैं या सब्जियों में डाल सकते हैं। और ये पनीर को अब हम फटाफट ही कर लेंगे ठंडे पानी में डिप या फिर ऊपर से आप ठंडा पानी डाल दें और इस तरीके से आपका पनीर बहुत ही सॉफ्ट बनता है। तो ये बहुत ही ज़रूरी स्टेप है। और उसके बाद में हमने एक प्लेट लगा दी है और उसके ऊपर हमने पनीर को कपड़े में लपेट के रख दिया है। और इस पे आपको हैवी एक बर्तन रख देना है या फिर बर्तन में पानी भर के आप रख दें और ये एक दो घंटे में तैयार हो जाता है। टिप नंबर फोर, हम अक्सर ही अपने लाइटर की क्लीनिंग करते रहते हैं, लेकिन आप अगर डीप क्लीनिंग की बात करें तो उसके लिए आपको थिनर ले लेना है या फिर नेल पेंट रिमूवर जो होता है वो हम ले लेंगे कॉटन में, हल्का सा ये थिनर लगा लेंगे और उसके बाद में हम साफ़ करेंगे। तो आप देख सकते हैं इसकी बहुत ही ज़्यादा गंदगी निकलती है। तो क्योंकि लाइटर हमेशा हमारे किचन में ही रहता है और स्टोव के नज़दीक ही रहता है, तो इस पे सारी चिकनाई जो भी हम खाना बनाते हैं उसकी सारी चिकनाई इस पर लग जाती है। और ये रूटीन वाली क्लीनिंग में साफ़ नहीं होता है, हमें लगता है ये साफ़ है, लेकिन जब आप थिनर या फिर ये नेल पेंट रिमूवर कॉटन में डिप करके जब क्लीन करेंगे तब आपको पता चलेगा कि ये सच में बहुत ही गंदा हो चुका था और इसकी जितनी भी ग्रीस इस पे लगी हुई है वो सारे आपके कॉटन पे आ जाएगी और ये एकदम नए की तरह तैयार हो जाएगा। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त ट्रिक है दोस्तों, इस तरीके से आप अपने किचन के लाइटर को साफ़ करके रख सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं इसके बैक साइड में कितना कालापन लगा हुआ है। तो ये सब ऑयल या फिर घी जो भी हम किचन में यूज़ करते हैं उसकी चिकनाई इस पे जम जाती है। तो ये ग्रीस इस पे जम जाता है और इस तरीके से ये थोड़ा सा काला सा हो जाता है। तो इस तरीके से आप क्लीनिंग करेंगे तो आपका लाइटर एकदम साफ़ रहेगा। तो इस तरीके से इसके टिप पे भी ज़रूर से हमें साफ़ कर लेना होता है ताकि जहाँ से इसकी लाइट आती है वो भी साफ़ रहे, ताकि हमारा लाइटर लंबे टाइम तक हमारा साथ दे। अब टिप नंबर फाइव, जब भी आप घर पे सब्जियाँ लेकर आते हैं या फ्रेश फ्रूट्स लेकर के आते हैं तो उसे आप पानी में बेकिंग सोडा डाल करके आप इसे डिसइंफेक्ट कर सकते हैं या फिर सैनिटाइज कर सकते हैं। अगर आपके पास बेकिंग सोडा घर पे नहीं है तो आप नमक और हल्दी डाल करके इन सब्जियों को पानी में डिप करके रखेंगे तो आपके फ्रेश सब्जियाँ और फल फ्रूट साफ़ हो जाएंगे और डिसइंफेक्टेड हो जाएंगे। सैनिटाइज करने का ये एक ज़बरदस्त तरीका है। आपके पास अगर कुछ और ज़बरदस्त तरीका हो तो ज़रूर बताइएगा। अब टिप नंबर सिक्स, अगर आपके पास कोई कांच की बॉटल रखी है जिसका अंदर का सामान ख़त्म हो चुका है और इसे आप धो करके यूज़ करना चाहते हैं, लेकिन इसका स्टिकर जो है ये बहुत ही ज़िद्दी है, ये निकलता नहीं है, तो चलिए स्टिकर को निकालने का एक ज़बरदस्त तरीका मैं आपको बता देती हूँ। तो इस बॉटल का ढक्कन मैंने खोल लिया है, इसमें मैंने पानी भर लिया है और एक ऐसा बर्तन ले लें जहाँ तक ये, जिसमें ये स्टिकर अच्छे से डूब जाए पानी में। तो मैंने यहाँ पे एक लोटा ले लिया है या कोई भी आप बर्तन ले सकते हैं और उसमें पानी भर दें तो ये स्टिकर पूरा डिप हो जाना चाहिए इसमें। और ये मैंने ओवरनाइट रख दिया था भिगो करके और उसके बाद सुबह हम उतारेंगे तो ये बहुत ही आसानी से उतर जाएगा। अगर ज़्यादा स्टिकी आपका ये स्टिकर होगा तो ये चाकू की मदद से बहुत ही ईजीली उतर जाएगा। उसके बाद में आप नॉर्मल वॉश से इसको साफ़ कर लें और उसके बाद में आप इसका प्लांटर भी बना सकते हैं या फिर आप अपने मसालों को भी इसमें स्टोर करके रख सकते हैं। अब टिप नंबर सेवन, अब अगर आपको इस कांच की बॉटल को किचन में यूज़ नहीं करना है तो चलिए एक ज़बरदस्त डीआईवाई मैं आपको बताने वाली हूँ। तो इसके लिए मैंने थोड़ा सा इस पर डाल दिया है फेविकॉल और एक पेंट ब्रश की मदद से हम इसे स्प्रेड कर लेंगे इस बॉटल पे और इसके बाद में हम इस पे कलर को अप्लाई करेंगे। तो कलर कांच पे डायरेक्टली अप्लाई नहीं होता है, तो बस इस वजह से मैं इस पे लगा रही हूँ फेविकॉल, ताकि जो भी हम कलर इस पे लगाएं वो इस पे रहे और बहुत ही ज़बरदस्त कलरफुल हम इस बॉटल को डेकोरेट कर लेंगे।
तो फेविकॉल को लगाने के बाद में हम इसे सूखने देंगे। और ये आप देख सकते हैं, ये अच्छे से सूख चुका है। तो अब हम इस पर आसानी से कलर को अप्लाई कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे पोस्टर कलर ले लिया है और अपने पसंद के कलर्स आप इस पर लगा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे येलो कलर लिया है और इसे मैं अप्लाई कर रही हूँ। तो हम फेविकॉल को लगाने के बाद में ही पोस्टर कलर को लगा सकते हैं या फिर एक्रेलिक कलर हो तो आप वो भी लगा सकते हैं। और उसके बाद में ये आप देखेंगे बहुत ही ज़बरदस्त लुक आता है हमारे इस बॉटल का। तो ये कलर लगाने के बाद में मैं इसे सुखा लूँगी। और इसको थोड़ा सा और डेकोरेट करने के लिए हम इस पर या तो अपनी ज़बरदस्त पेंटिंग को बना सकते हैं, लेकिन मुझे बहुत अच्छी पेंटिंग नहीं आती है तो मैं इस पर जस्ट रैंडमली डॉट्स डाल रही हूँ, जिससे ये और अट्रैक्टिव लगेगा। तो यहाँ पे मैंने अभी ब्लैक कलर ले लिया है और ये भी पोस्टर कलर है और रैंडमली मैं इस तरीके से पोल्का डॉट्स के इसके ऊपर पैटर्न बना रही हूँ और ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है। अब ये नॉर्मल सी बॉटल बहुत ही अच्छी लग रही है और इसमें मैंने एक टी लाइट कैंडल डाल दी है और इसे हम जलाएँगे और रात में ये बहुत ही ज़बरदस्त अच्छी लगती है। ये देखिए, अब आप इसको अपने पसंद के हिसाब से यूज़ कर सकते हैं। इसमें अपनी ज्वेलरी को भी स्टोर करके रख सकते हैं, स्पून स्टैंड बना सकते हैं, पेन स्टैंड बना सकते हैं
और अपने ज़रूरत के हिसाब से यूज़ कर सकते हैं। अब टिप नंबर एट, अगर आप कस्टर्ड बना रहे हैं और आपकी शिकायत है कि जब भी हम कस्टर्ड बनाते हैं तो उसके ऊपर एक मोटी सी मलाई जम जाती है जो जो हमारे कस्टर्ड के टेस्ट को ख़राब कर देती है। तो उसके लिए आप जब भी कस्टर्ड बनाते हैं, बनाते ही तुरंत आप एक एयरटाइट डब्बे में डाल दें और ढक्कन लगाकर इस तरीके से ही ठंडा होने के लिए छोड़ दें। और ये अभी आप देख सकते हैं, ये अभी रूम टेम्परेचर पे ही ठंडा हो चुका है और इस पर कोई भी मलाई नहीं जमी है। तो बस अब हम इसे रख देंगे फ्रिज में ठंडा होने के लिए और उसके बाद में हम इसमें अपने पसंद के फ्रूट्स को और ड्राई फ्रूट्स को डाल करके वापस से आधा घंटा फ्रिज में ठंडा कर लेंगे ताकि ये बहुत ही ज़बरदस्त और ठंडा सा हमारा कस्टर्ड तैयार हो जाए। तो इस तरीके से आप ट्राई कीजिएगा, ये टिप बहुत ही कमाल की है।
अब एक रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और वीडियोस अगर आपको अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और video अगर अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर करें अपने फैमिली और फ्रेंड्स में। अब टिप नंबर नाइन, अगर आप जलेबी बना रहे हैं या फिर कढ़ी बनाने वाले हैं या कोई ऐसी रेसिपी जिसमें आपको खट्टी दही को यूज़ करना है तो चलिए मैं एक ज़बरदस्त ट्रिक बताने वाली हूँ। तो ये देखिए, मैं आज जलेबी बना रही हूँ और जलेबी बनाते समय मेरी दही फ्रेश थी तो मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच विनेगर। और इसी तरह से हम जब कढ़ी बनाते हैं और हमारी दही फ्रेश रहती है और उसे उसका फिर जब कढ़ी बनने के बाद में टेस्ट इतना अच्छा नहीं आता है तो उसे खट्टा करने के लिए हम एक चम्मच अगर विनेगर डाल देंगे तो हमारी जो भी रेसिपी जिसमें हमें खट्टी दही को यूज़ करना है उसका बहुत ही लाजवाब टेस्ट आता है।
और ये जलेबी वाली रेसिपी मैंने अपने चैनल पे डाली हुई है, आप ज़रूर से चेक कर लीजिएगा। अब टिप नंबर टेन, जब भी आप घी बना रहे हैं तो घी बनाने के बाद में इसके नीचे का जो वेस्ट रह जाता है उसमें काफ़ी सारा घी रहता है और हम घी को छानने के बाद में जो इसका वेस्ट रह जाता है उसको फेंक देते हैं और उसमें बहुत सारा घी भी रहता है। तो एक ज़बरदस्त ट्रिक मैं बता रही हूँ, जब भी आप घी बनाएं, घी जब तैयार हो जाए आपको उसमें पानी भर देना है। पानी भरने से हमारे घी की वेस्टेज बिल्कुल भी नहीं होती। आप देख सकते हैं सारा घी अलग से सेपरेट हो जाता है और जो घी के नीचे का जो वेस्ट था इसमें अभी बिल्कुल भी घी नहीं है, तो अब आप इसे आराम से फेंक सकते हैं।
और फ्रेंड्स, कढ़ाई में पानी डालने के बाद में हमें फ्रिज में रख देना है ताकि घी जम जाए।
हमने मलाई की तरह जो घी उतार लिया था उसे वापस से हम गर्म कर लेंगे और फिर हम अपने घी के डब्बे में स्टोर करके रख लेंगे। और जो नीचे का वेस्ट था वो हमें डायरेक्टली सिंक में नहीं डालना है, छलनी की मदद से हम इसे सेपरेट कर लेंगे और उसमें बिल्कुल घी नहीं है तो उसे अब हम फेंक सकते हैं, तो डस्टबिन में हम डाल देंगे। तो दोस्तों ये थी मेरी आज की video. तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आज की video में आपको ज़बरदस्त टिप कौन सी लगी और video अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक किए बगैर बिल्कुल भी ना जाएं। अपने दोस्तों में और फैमिली फ्रेंड्स में ज़रूर इसे शेयर करें क्योंकि ये कुछ ऐसी हेल्पफुल टिप्स हैं जो हर किसी के काम आती है। फ्रेंड्स अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching, stay connected.